इंसान जब सुखी होता है तो खुश होता है, या कहें खुश तभी होता है जब सुखी होता है। पर क्या खुश होना आसान है? शायद नहीं। वैसे ओशो ने कहा है कि सुख के, के कारण ओशो ने कहा है कि सुख के कारण हमारे अंदर ही होते हैं, बाहर नहीं। यही बात खुशी के बारे में भी कही जा सकती है। खुश होने के कारण हमारे अंदर ही होते हैं, पर ज़्यादातर लोग खुशी को बाहर तलाश करते हैं। बाहर यानी उन चीज़ों, संबंधों और सफलताओं में जो उनके जीवन में होती ही नहीं है। ऐसा नहीं है कि कभी हो नहीं सकती, पर फिलहाल नहीं है। इस न होने से हम उदास रहते हैं, लोग उदास रहते हैं, जबकि हमें जो हमारे पास है उससे खुश होना चाहिए। खुशी बाजार में नहीं बिकती, वह तो आपके अंदर होती है, बस उसे बाहर लाने की ज़रूरत है। खुशी के कारणों को पहचानने की ज़रूरत है। लोग अक्सर खुशी के कारणों को बाहर तलाश करते हैं, जबकि असली कारण तो उनके जीवन के अंदर ही होते हैं। जब बाहरी कारणों से खुशी नहीं मिलती तो लोग दुख, उदासी के दलदल में धंस जाते हैं। और एक बार आप दुख, उदासी के दलदल में फंसे कि फिर बाहर आना मुश्किल होता जाता है। कहीं आप भी इस स्थिति के शिकार तो नहीं हैं? क्या आप भी बाहरी कारणों से उदासी के दलदल में फंसे हुए हैं? बाहर निकलना चाहते हैं? यदि हाँ, तो अपने जीवन के अंदर झांक कर देखिए, वहाँ आपको बहुत कुछ ऐसा मिलेगा जो खुशी का कारण है। बस आपने ही कभी उस पर ध्यान नहीं दिया। तो तैयार हैं आप खुशी की तलाश अपने जीवन में करने के लिए? तो एक पेन लीजिए और एक डायरी, उसमें लिखना शुरू कीजिए उन रिश्तेदारों और मित्रों के नाम जिनसे मिलकर आपको खुशी होती है। सबसे ऊपर लिखिए अपने माता-पिता का नाम, पति-पत्नी का नाम, बच्चों का नाम, भाई-बहनों का नाम, और फिर लिखिए कि उन्होंने आपके जीवन में क्या-क्या दिया है, यानी उन्होंने आपके जीवन में क्या जोड़ा है।
जो उन्होंने दिया वह लिखिए, जो नहीं दिया उसके लिए डायरी में तो क्या आपके जीवन में भी कोई जगह नहीं होनी चाहिए। आप देखेंगे कि आपके आसपास कितने ही लोग हैं जो आपकी खुशी का कारण है, और वो कारण क्या है? वे पल, वे बातें जो आपको कल तक खुशी देती थीं, उन्हें लिख डालिए। जब कभी मन उदास हो, ये डायरी निकाल कर पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। यकीन मानिए आपकी उदासी उड़नछू हो जाएगी। खुश रहने की ये कुछ छोटे-छोटे नुस्खे, कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जो जीवन में हमेशा खुशी लेके आ सकती हैं, आनंद ला सकती हैं, सुख ला सकती हैं। आज सिर्फ इतनी ही बात करेंगे। अगली बार फिर खुश होने को लेकर के, खुशी को लेकर के, सुखों को लेकर के जो भी आपकी समस्याएं हैं, जो भी आप सोचते हैं, उस पर हम बात करेंगे। radiomanmeet में हम आपके मन की बात औरों तक पहुंचाएंगे, औरों की बात आपके मन तक पहुंचाएंगे, आपके मन को जानने समझने की कोशिश करेंगे। क्यों कि radiomanmeet है आपका दोस्त, हमेशा आपके साथ, हमेशा आपको खुश देखता है, हमेशा आपको खुश देखना चाहता है। धन्यवाद।